प्राइमरी स्कूल के पटांगेंड में इकट्टा हुए थे कालेक्रम के दौरान डौक्टर बावासर वंबेटकर और महात्मा गांधी जी की तस्पीर पर मालयारपन करके द्वाजा रोहन भी किया गया तभी अचानक कुछी देर बाद भीड में उपस्तित तिलक्चंद हसनलाल बिरनवार उम्र 38 जिसने अचानक इससे पहले कि किसी को कुछ समझे ग्राम वस्यू के समने शराब के नशे में डौक्टर बाबा से बंबेटकर जी की तस्वीर के उपर से फुलो की माला निकाल कर मातमा गांधी जी की तस्वीर पर चड़ा दी दर्शको अचानक हुई इस गटना से सभी लोग अच्छम भी त्रहे गे वहां मोजित उनके भाई देवी दास बिरनवार नी नशे में दूद अपने भाई को ऐसा ना करने की हिदायती लेकिन बजाई ये सब सुनने के उसने इन सभी बातों को दर्किनार किया तिलक्चन की सरकत को देखते हुए सभी ग्राम वासी गुस्वे में आग बबुला होगे और वहां मोजित पाठचला की मुक्यादापिक से तिलक्चन की शिकायर करते हुए उस पर कानूनी कारवाय करने की मांग भी करडाली उसी समय रावनवाडी पोलिस चोकी को इस घटना की जानकारी भी दी गई पोलिस भी घटना की गंबिरता को देखते हुए हवलदार दुबेलाल भयालार और उनके सहापाटी घटना स्थल पर पहुचकर घटना की चानबिन शुरू कर तिलक्चन को अपने धिरासत मिलिये वहाँ पर मोजित पोलिस करमचारी के साथ सभी ग्राम निवासी भी तिलक्चन के खिलाफ एफायर दर्श कराने पोलिस चोकी पहुचे घटना की इस गंबिरता को देखते हुए हमारे गोंदिया के समवाद दातों ने भी इस घटना को कवर कर इसके रिपोर्ट त्यार करने में तेरी नहीं की और साथ ही साथ सभी को शांती बनाए रखने की अफिल बेकर डाली तिलक्षन बिरा नमाद या के दाइवास ही हुआ है उन्होंने सबके साथ उन्होंने कुझा करते समय अचानक किसी का धान भी देख रहे हैं कोई बच्चे किता मैं भी बच्चे कितार देख रहा हुए इस यंतरोग इसने बाबा सायद के हार को निकल के इसमें डाली की कु टाइमस ओफ वीदरबे के लिए गोंदिया से सुनेल भंडार कर और शेशिकांत बागडे की रिपोर्ट